नमस्कार, annpurna khana with gana YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आई होप फ्रेंड्स आप सब लोग ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ पनीर के सब्जी की recipe. तो फ्रेंड्स ये जो पनीर है मैंने आधा केजी पनीर लिया है। पनीर की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा यहाँ पे कर सकते हो। और फ्रेंड्स जो पनीर है इसको हम अब कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स जो पनीर है इसके जो पीसेस है वो मैं यहाँ पे बड़े साइज़ के पीसेस कट कर रही हूँ। आप चाहो तो छोटे साइज़ के पीसेस भी यहाँ पे कट कर सकते हो, क्योंकि जब पनीर को फ्राई करते हैं तो जो इसके पीसेस हैं वो काफ़ी कम हो जाते हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ पे बड़े पीसेस में पनीर को कट किया है। तो फ्रेंड्स जो ये वीडियो है, वीडियो में यदि आपको कुछ भी अच्छा लगेगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट्स ज़रूर करना फ्रेंड्स, कमेंट्स से मुझे ये रहता है कि आपको मेरी recipe कैसी लग रही है, और ये भी कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आप मेरी recipe कहाँ से देख रहे हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स जो ये पनीर है इसके पीसेस देखिए मैंने काफ़ी बड़े यहाँ पे कट कर दिए हैं। इसी तरह आपको भी यहाँ पे पनीर को छोटा बड़ा जैसे चाहो कट कर लेना है। तो यहाँ पे पनीर मैंने कट कर दिया, इसको हम साइड रखते हैं, तब तक हम इसके लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने एक कप लिया है दही, ये फ्रेश दही है फ्रेंड्स, खट्टी दही ना लें आप, नॉर्मल दही का यूज़ करें। और फ्रेंड्स जो ये दही मैंने यहाँ पे ली है इसके साथ हम क्या करेंगे, घर के ही जो मसाले होते हैं वो हम यहाँ पे दही में ऐड कर देंगे। एक चम्मच मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर लिया है, एक चम्मच मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च ली है, तीखी कम होती है, और एक चम्मच मैं यहाँ पे पाव भाजी मसाला ऐड कर रही हूँ, और एक चम्मच ली है मैंने यहाँ पे भुना हुआ जीरा, और एक चौथाई चम्मच मैं यहाँ पे काली मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ, और एक चम्मच ली है फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे अजवाइन और साबुत धनिए का पाउडर, और एक चम्मच मैं स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर रही हूँ। एक चम्मच मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड की है। तो जो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने मसाले ऐड किए हैं उनको हम दही के साथ अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर देंगे। तब तक हम दही के साथ मसालों को मिक्स करेंगे जब तक दही का एक बिल्कुल पेस्ट ना बन जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे इस तरह का दही का हमें बिल्कुल पेस्ट बना के तैयार करना है। तो इसको हम साइड रखते हैं और गैस पे रख दिया है फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे पहले ही तेल रख दिया था पैन में, तेल हमारा बहुत ही अच्छे से गर्म हो गया है। ये फ्रेंड्स मैंने सुबह यहाँ पे पकोड़े तले थे तो वही तेल मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स जो हमने पनीर के पीसेस यहाँ पे कट किए थे उन पनीर के पीसेस को हम इस तेल में ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स तेल आपका बहुत ही अच्छे से गर्म होना चाहिए ताकि जो आपका जो पनीर है वो बहुत ही अच्छे से यहाँ पे फ्राई हो जाए। तो इसलिए मैंने तेल को काफ़ी अच्छे से गर्म कर दिया है। और फ्रेंड्स ये सारा पनीर मैंने तेल में ऐड कर दिया है। तो फ्रेंड्स जो पनीर है इसको आप बार-बार बैचुला के मदद से चलाते जाएं ताकि जो पनीर है वो एक जैसा आपका फ्राई हो, नहीं तो कहीं से जल जाता है और कहीं से ये बिल्कुल भी फ्राई नहीं होता है। तो इसलिए आप इसका विशेष ध्यान रखें, बार बार आप इसको चलाते जाएँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पनीर मैंने बहुत ही अच्छे से यहाँ पे फ्राई कर दिया है और इसमें देखिए कितना अच्छा सा कलर आया है पनीर में। इससे ज़्यादा हमें पनीर को नहीं फ्राई करना है क्योंकि पनीर हार्ड हो जाएगा तो खाने में अच्छा नहीं लगेगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हम पनीर को निकाल लेंगे और जो एक्स्ट्रा तेल है वो छन्नी से बाहर आ जाएगा, तो इसलिए आप इसका ध्यान रखें। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने सारा पनीर निकाल दिया है और वही पैन मैंने ले लिया है और यहाँ पे सात आठ चम्मच ले ली है मैंने गाय के घी की। घी तो वैसे भी आजकल गर्मी में बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाता है। और एक चम्मच डाल दिया है फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे जीरा। जीरा हमारा बहुत ही अच्छे से चटक गया है और यहाँ पे ले लिया है फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे खड़े मसाले, मिक्स खड़े मसाले लिए हैं। तो खड़े मसालों को हम लो फ्लेम पे अच्छे से भून लेंगे ताकि जो मसाले हैं वो जले भी ना और ये अच्छे से फ्राई भी हो जाए। इसका जो टेस्ट है वो जलने के बाद नहीं आता है, तो इसका आप विशेष ध्यान रखें। और चुटकी भर मैंने यहाँ पे हींग ऐड की है और इसी के साथ फ्रेंड्स यहाँ पे मैं तीन हरी मिर्च फाइन चॉप की हुई मैंने ऐड कर दी है। तो जो हरी मिर्च है इसको भी हम रफली यहाँ पे भून लेंगे ताकि जो इसका तीखापन है ना वो बिल्कुल बरकरार रहे। तो हमने यहाँ पे हरी मिर्च को फ्राई कर लिया है और अब फ्रेंड्स दो प्याज ली है मैंने मीडियम साइज़ की फाइन चॉप की हुई, तो प्याज को भी मैंने ऐड कर दिया है। और प्याज को फ्रेंड्स हम तब तक भून लेंगे जब तक इसका कलर काफ़ी गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स जो यहाँ पे प्याज है उसका कलर काफ़ी चेंज हो गया है। और इसी के साथ मैंने यहाँ पे सात आठ कली लहसुन की ली है, तो इसको भी फाइन चॉप करके मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। लहसुन को मैंने इसलिए लास्ट में ऐड किया है क्योंकि जो लहसुन है बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाती है, तो जो प्याज है थोड़ी सी इसमें भी कसर है फ्राई होने के लिए, तो ये जो प्याज और लहसुन है ये दोनों अच्छे से यहाँ पे फ्राई हो जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स प्याज और लहसुन में बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है गोल्डन ब्राउन, और इससे ज़्यादा हमें इसको फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे जो हमने दही का पेस्ट बनाया था तो दही का पेस्ट मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। और गैस की फ्लेम आप लो कर दें ताकि जो आपकी दही है वो बिल्कुल भी फटे ना, तो इसलिए आप इसको गैस की फ्लेम लो करके ही दही को पकाएं। और बैचुला के मदद से आप इसको बार-बार चलाते जाएं ताकि जो दही है वो आपकी नीचे ना लगे। तो इसी तरह आप इसको चलाते जाएं। तो देखिए दही में एक बहुत ही अच्छा सा उबाल आ गया है। तो हमें दही को तब तक पकाना है जब तक दही मसाले से तेल छोड़ना शुरू ना कर दें। और ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो दही मसाले हैं उन्होंने अच्छे से तेल छोड़ दिया है। दही मसालों में बिल्कुल भी अब कच्चापन नहीं रहा है, ये अच्छे से यहाँ पे कुक हो गए हैं। और यहाँ पे फ्रेंड्स मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा मैंने आधा चम्मच के करीब ये सेंधा नमक लिया है। इससे जो पनीर का, paneer ki sabji होती है ना उसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग आता है। तो ये हमारे मसाले बिल्कुल अच्छे से पक गए हैं और हमने जो फ्राई किया था पनीर वो ले लिया है मैंने और इन मसालों के साथ मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। तो फ्रेंड्स मसालों के साथ पनीर को हम बहुत ही अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर देंगे।
और फ्रेंड्स आप चाहो तो ग्रेवी, यदि आप ग्रेवी बनाना चाहते हो तो थोड़ा सा यहाँ पे इस स्टेज पे पानी ऐड कर सकते हो, पर मैं पनीर को सूखा ही यहाँ पे बना रही हूँ क्योंकि मुझे सूखा पनीर बहुत ही पसंद है। दो मिनट के लिए मैं ढक्कन से कवर करके पनीर को अच्छे से पका लूँगी ताकि जो खुशबू है मसालों की वो अच्छे से पनीर में आ सके। तो यहाँ पे फ्रेंड्स दो मिनट हो गए हैं और पनीर हमारा बहुत ही अच्छे से पक गया है। और यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने एक चम्मच ली है गरम मसाले की और एक चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे कस्तूरी मेथी ली है। गरम मसाला और कस्तूरी मेथी को हम पनीर के साथ बहुत ही अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, बातों ही बातों में जो हमारा paneer ki sabji है वो बिल्कुल बन के तैयार हो गई है। और सच में ये paneer ki sabji बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, मुझे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप भी इस पनीर की सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और यहाँ पे फ्रेंड्स paneer ki sabji हमारे बन के तैयार हो गई है, तो आइए इसको हम यहाँ पे सर्व करते हैं। तो फ्रेंड्स जो ये paneer ki sabji है आप इसको पराठा, पूरी, रोटी किसी के साथ भी खा सकते हो और बच्चे बहुत ही ज़्यादा इसको चाव से खाएंगे, यकीन मानिए एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने फैमिली के साथ, सभी को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स वीडियो में आपको कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, कमेंट्स करें क्योंकि कमेंट्स पढ़ना मैंने कहा है मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहीं पे मैं वीडियो का एंड करती हूँ। Thank you friends.